अक्सर जब फिल्मों के collection की बातें होती हैं तो अपने इंडियन सिनेमा में 100 करोड़ को किसी बड़ी ट्रॉफी की तरह देखा जाता है और हाँ वो भी लाइफ टाइम collection, समझे? लेकिन अगर मैं आपसे बोलूं कोई फिल्म लाइफ टाइम नहीं, एक दिन भी नहीं, सिर्फ तीन घंटे में 100 करोड़ क्रॉस कर ले तो यकीन नहीं होता ना। लेकिन बॉस ये हकीकत है, होश उड़ने वाले हैं तुम्हारे। शायद ऐसी खबर कभी नहीं सुनी होगी आपने और जिंदगी में दोबारा सुनोगे भी नहीं। Avatar the way of water जब फिल्म की रिलीज डेट अनाउंस हुई थी, लोग तब से कैलकुलेशन चालू कर दिए थे कि ये फिल्म अच्छी होगी या बुरी, वो सेकेंडरी चीज है। सबसे पहला सवाल दिमाग में आया, ये पैसा कितना बनाएगी। एक्चुअली अवतार का पार्ट वन 2009 में रिलीज हुआ था, जब टिकट प्राइसेस इतने ज्यादा महंगे नहीं हुआ करते थे। उसके बावजूद फिल्म ने सिनेमा की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा collection करके रिकॉर्ड बना दिया था, जिसको तोड़ने में मार्वल वालों का भी पसीना छूट गया, जबकि उनकी फॉलोइंग किस लेवल की है शायद बताने की जरूरत है नहीं। अब तेरह साल के लंबे इंतजार के बाद अवतार वापस लौट आई है और इस बार तो टिकट के प्राइसेस आसमान से भी ऊपर निकल गए हैं। अब फिल्म ने पैसे कितने कमाए उससे पहले ये बताना जरूरी है कि इसको बनाने में खर्चा कितना आया। जी हाँ, बजट फिल्म का तीन हजार करोड़ के आसपास है, समझ गए? तो अब मुद्दे की बात, पहले दिन Avatar the way of water ने टोटल कितना पैसा छापा है। इंडिया की बात करेंगे तो ऑफिशियल नंबर 40-45 करोड़ के बीच में है, उम्मीद से थोड़ा नीचे रह गया फिर भी। और एंड गेम का day 153 करोड़ वाला रिकॉर्ड भी टूटने से बच गया, मार्वल जिंदाबाद। लेकिन असली सरप्राइज की शुरुआत होती है अब जब वर्ल्ड वाइड collection की बातें होंगी। देखो, अवतार ने रिलीज से पहले कुछ प्रीमियर शोज किए थे यूएस और इंटरनेशनल मार्केट्स में, जहां से अच्छा खासा 17 मिलियन डॉलर बोले तो 120 करोड़ का collection फिल्म की ऑफिशियल रिलीज से पहले ही हो गया था। अब एक कमाल की बात और सुन लो, avatar 2 पूरी दुनिया के साथ चाइना में भी सेम टाइम पे रिलीज हुई है। ये इतनी स्पेशल चीज इसलिए है क्योंकि चाइना के रूल ज्यादातर फिल्मों को सेम टाइम पे रिलीज नहीं होने देते। Thanks to james cameron और उनके स्ट्रॉन्ग कनेक्शन, अवतार को चाइना की तरफ से ग्रीन लाइट मिल गया, जिसका सीधा सीधा फर्क फिल्म के फर्स्ट डे collection पे पड़ा है। अब सौ टके का सवाल, टोटल collection कितना है भैया अवतार का पूरी दुनिया में, और इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करके बता दो फटाफट, बस यही जानना चाहते हो ना। जवाब है 124 मिलियन डॉलर से 130 मिलियन डॉलर के बीच में। एक्यूरेट बताना थोड़ा मुश्किल है, इंडियन रुपीज में बोलूँ तो हजार करोड़ और 1200 करोड़ के बीच में। इन शॉर्ट एक घंटे की कमाई अवतार की पूरी 40-50 करोड़ बैठती है। इस हिसाब से 100 करोड़ कमाने में सिर्फ दो से ढाई घंटे लगे होंगे फिल्म को, सिंपल। एक्सपर्ट्स की माने तो इस स्पीड से फिल्म आगे बढ़ेगी तो 500 मिलियन डॉलर का वीकेंड सिर्फ तीन दिनों में फिल्म अपने बजट का पैसा 3000 करोड़ वसूल कर लेगी इजीली। अब एक और कमाल की बात सुनिएगा, james cameron इस collection से ज्यादा खुश नहीं है। हाँ जी, क्योंकि बजट वगैरह को हटाकर फिल्म की मार्केटिंग पे जितना पैसा लगा है उस हिसाब से इसको टोटल दो बिलियन डॉलर्स इंडियन रुपीज में दस हजार करोड़ से ज्यादा का बिजनेस करना पड़ेगा मार्केट में हिट कहलाने के लिए। देखो, चाइना में रिलीज से फिल्म को फायदा मिला है, जहां से फर्स्ट डे avatar 2 ने 24 मिलियन डॉलर्स बोले तो 200 करोड़ का बिजनेस निकाल लिया और संडे तक ये 100 मिलियन डॉलर्स मतलब 800-900 करोड़ क्रॉस कर सकता है। लेकिन इंडियन मार्केट्स में स्पीड थोड़ी स्लो है क्योंकि फिल्म की टीम ने पहले दिन 60 करोड़ का एस्टिमेट रखा था, जो सिर्फ 40-45 करोड़ के बीच में निकला। साउथ में तो सारे रिकॉर्ड्स तोड़ रही है फिल्म, लेकिन नॉर्थ बेल्ट में collection ठीक ठाक है, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिस्पॉन्स नहीं मिला। बट दोस्त एक बात तो पक्की है, अवतार की ये आंधी इतनी जल्दी नहीं रुकने वाली, ये तूफान बनकर box office के सारे रिकॉर्ड्स को हवा हवाई कर देगी। वैसे आपने फिल्म देख ली क्या, कैसी लगी avatar 2? और हाँ, ये जरूर बताना कि आपकी पॉकेट में इस फिल्म के टिकट ने कितना बड़ा छेद किया। थ्री डी टू डी कहाँ पे देखे थे, फटाफट बताओ अपना experience. बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.